इस तूडियो में आज की शाम यकीनन एक खुबसुरत और यादगार शाम है आज इस स्टूडियो में जो तीन शक्सियात हैं बहुत ही नामबर बहुत ही मौदबर बड़ी अकिदस हम इनके नाम लेते हैं इन तीनों का तालब अर्दू जबान से हैं ये सब आशिक अर्दू हैं हमारी खुशबक्ती है कि हमारी यूनिस्टी के जो तराना है जिसके खाले गुलजार साहब है गुलजार साहब का नाम आते ही पुरी दुनिया में जहां भी लोग अर्दू जबान जानते हैं बोलते हैं समझते हैं उनको मालूम है कि गुलजार इस दुनिया में सिर्फ एक है और वो टाजी से स्टूडियो में मौचूद है गुलजार साहब ने बेशमार फिर्मों में अपनी खिद्माद दी हैं बहसियत हिदायतकार, बहसियत मकालमानिकार, बहसियत गीतकार इसके अलावा गुलजार साहब ने वो समाम काम किये हैं ऐससे बहस दोर में लोगों बच्चों के लिए बिए बिलकु होड़ी बात है और कुलजार साथ मसलसल बच्चों के लिए बहुत भुबसुरत और मेरी अदब उन्होंने लिखा है बेशिमाद लिखा है जो किताबी सुरत में, किताबयों की सुरत में इस मुल्क में कई जबानों में मौगोद है हमारे आज के दूसरे जो महमान हैं डक्टर तकी अबदी साहब जो पेशे से डक्टर हैं केनाडा में रहते हैं लेकिन कब कहां नहीं रहते ये कहना बहुत मुश्किल काम है हिंदुस्तान में कोई बड़ा अद्बी उर्दو के होले से कोई सिमिनार हो सिंपोजियム हो कोई भी मुशारा हो ये मुम्किन नहीं है कि वो डॉक्टर अबदी सहाब के बेगार मुम्किन नहीं कोई उसके माईकलाल करके दिखा दे वो होई नहीं सकता और इनकी जो किताबों की ताइद है, हैरत होती है कि एक जनम में आदमी कैसे लिसकता, उनकी जखामत देखकर तो बिलकुल यह फिर नहीं होता, कि एक आदमी जो की तबीव है, इतना मश्यूर डॉक्टर है, वो ऐसे कैसे बहुत नहीं का सकता और कितने है, और आज के हमारे तीसरे महमान, वो मेजबान भी है, अगर यूनिस्टी की बात की जाए, क्योंकि वो शेख उल्यामिया है, डॉक्टर मौमद असलम परवेज साहब, पच्चीस साल पूरे होकर लिए है, इन्होंने माहे नमा साइंस के हवाले से, और उसके अलावा साइ काम असलम परवेज साहब तने तनहा अकेले करते हैं, और इन तीनों के बीच में जो एक चीज़ मुश्तरक है, इनकी जबान अर्दू है, ये अर्दू जबान में ही सारे काम करते हैं, इन्होंने इस सारे के सारे थहरत अंगेज काम किये हैं, और एक और चीज़ मुश्तरक है कि तीनों लोग दीवाने हैं और इतना ज़्यादा काम करते हैं कि एक इनसान 24 घंटे में इतना काम नहीं कर सकता चया वह गुलजार साहब हो तक याबदी साहब हो असलम परवेश साहब हो अगर इनके काम की फिरिस बनाई जाए तो यक्रीन करना नमंकिन में से है मैं असलम परवेश साहब जो एक जमाने से साइंस के उपर एक रिसाला निकालना है और बहुत बड़ी बात है कि पाबंदी से एक दिन भी वो आज तक 25 सालों में लेट नहीं हुआ है और उसमें कलमकारों की तादाद और पढ़ने वालों की तादाद बढ़ती जा रही है ये होसला कर लेना ही बहुत बड़ी बात है और आपने इसमें जो दुश्वारी आई हैं और जो काम्याबे मिली हैं उसके बारे में हमारे तुलबा जाना चाहते हैं कि अगे तले नहां कैसे आपने ये काम कर लिया मैं खुद अर्दू मीजिया मुका तालवेल बरहा हूँ और तो जैसे ही मैं थोड़ा सा इस्टेविल हुआ अपने कैरियर में मैं अर्दू में साइंसी मजामी लिखने शुरू कर दी है यह मैं इसलिए कहा हूँ कि यह इतनी ही आसानी से हो गया और इतना ही मुझे आसान लगा कि मजामी लिखने शुरू किये फिर उसके बाद जिन त सारोग साइंस उसको रेइस्टर कराया और उसके कुछ मेंबर इखटी किये लिकर उसके बाद जब मीटिंग करके उनके साथ रिसाले की बात करी तो सब लोग अपनी अपनी मस्रूफियातों में थे तो मुझे अंदाज यह लगा और उस दिन मैंने यह सबख पढ़ा कि जि सबसे सफर शुरू हुआ महनामा है और साइंस आम फहम साइंस और माहूल के मौजवात को हम लेते हैं और अल्ला का बड़ा शुकर है कि पच्चिसमे साल में आब आ गया यह साल इसका पच्चिसवे साल में पूरा हो रहा है सफर जारी है और एक तारीखी रिसाल अब बना कि इस बड़े सगीर में कोई साइंस और माहूल का महनामा उर्दू का बच्चिसमे साल तक नहीं पहुंचा रहे हैं तो बस मुझे लगा कि शुरू कर दिया तो आसान हो गया अगर मैं सोचता रहता तो शायद मुश्किल रह जाता है आप एक मदर्स थे टीचर थे कॉलेज इसकी प्रूफ डीडिंग मेरे साथ कराती ती आज भी कराती हैं घर से निकालता हूं मेरे घर का का में कोई आफिस नहीं है तो यह परचा चल रहा है लगा बड़ा शुक्र है आप उर्दू का खासा जो है वो आपकी एक कमजोरी है आप का प्रिंस्वल मनें तो आपने कहा कि अर्दू को राइच करो जो बच्चे नहीं पढ़ कर रहा है तो यह अर्दू आपकी कमजोरी क्यों कर है सर उसकी वज़ा यह है कि मुझे ऐसा लगता है और हो सकता है मैं गलात हूं कि अर्दू महबत की जबान है और आज नफरतों के इस दोर में महबत के चराख जलाना बहुत जरूरी है और मुझे शुरू से यह ऐसास रहा कि अर्दू की जो मिठास है और जो इसके रिचनेस है में साथ दोर पे मैंने और जबाने भी पढ़ी लेकिन मेरे पास गालिप के शेर का मतबा दिल कहीं नहीं मिलता कि आते हैं गयब से यह माजामी ख्याल में यह मैं समझता हूँ कि यह जबान जो है यह आदमियों को इनसान बना दी सर आप अर्दू यूनिवस्टी के बाईचांसर बने अर्दू यूनिवस्टी के यहां जबाप आये तो क्या खाब लेकर आये थे और आपको क्या-क्या ऐसी चीज़ आपने की हैं जो कि इससे पहल में थी मुझे अन्दाजा था और यहां कि उसके तजदीख हुई कि अर्दू महज अर्दू अदब तक महदूद नहीं होने चाहिए अर्दू को उलूम की जबाना बहुत जरूरी है क्योंकि हर जबान अपना एक तबगा पैदा करती है एक समाज पैदा करती है अर्दू म वो वाकफियत होना बहुत जरूरी है और मैं जहां तक समझता हूं अर्दू यूनिस्टी काहिं में इसी नहीं की गई थी कि अर्दू को फिर से उलूम की जबान बना जाए तो मैंने इसी काम पर सब्जाद तबज्जू दी और अच्छे इसी वज़ा से मैंने अर्दू मे बहुत सी बुनियादी चीजें मालूमात का हिस्सा है हमारी अब अगर अर्दूता तबखा कोई यह नहीं जानता हमारा कोई अर्दू कारी के बैलेंस डाइट क्या है तो जाहर है उसकी सहाथ अच्छी नहीं रह सकती है यह चीज़ अर्दू में होनी चाहीं तो उसी अर्दू साइंस कॉंग्रेस और अर्दू साइंस कॉंग्रेस जिसमें मुल्क भर से उन लोगो इखटा करते हैं जो उर्दू पढ़ते हैं लिखते हैं पढ़ाते हैं बोलते हैं इन मसाइल को जानते हैं और उसे प्लेटफॉर्म तर्टीब दिया जहां से काम आगे चला ए अर्दू का मस्तक्विल आपो केसे नजर आता है? मुझे उर्दू का मस्तविल बहुत अच्छा नजर आता है और उसी तरह जिस तरह से इस मोल्की गंगा-जम्नी-तह्जीब का भी मस्तक्विल मुझे बहुत रॉषन नजर आता है क्योंकि जब दरखतों की जड़े बहुत गहरी होती हैं तो भारी से भारी तूफान में उनको हिला नहीं पाते है इस गंगा जमनी तहजीब की इन महबतों की जड़े इतनी गहरी हैं कि वग्ती तोर से वग्ते दरख्ट हिल सकते हैं लेकिन उनको अपूर्ट रह रही किया सकता touchdown he Adventureala नहीं अंहीं जा सकता लेकिन हमें अपने तोर से अपनी अपनी जगह पर महनद करते रहना है काम करते हैं ngay नहीं अ फ्रह्म करते हैं दोरह tedस्य जडाएपस्राइज आपका इस्याई के वतन है, हधर अधरबाद, आप पेशे से डौकिर हैं और जो काम आपने की हैं, जो कारनामे आपने की हैं, डस प्रॉफेसर मिल कर सकते हैं जो मतलब कि जो यूनिवस्टियां, इंस्टुशन्स काम करती हैं, आप अपने आप में एक एदारा हैं, जो किताबे आप में लिखी हैं, जो उनको जखामत है, चाहे वो शायरी हो या नसर हो, जितनी भी नए सनाफ आ रहे हैं, आप हर चीज से इतने वाकिफ हैं, अनिस और पहले भी लिखा गया है, अखबाल पे पहले भी लिखा गया है, फैस पहले भी लिखा लेकिन जिस तरह से आप जब किताब आते हैं, तो जखामत उसके ऐसे होती है, कोई पहलू आप छोड़ते नहीं, ये दिवानगी आपको कहां से मिल गाए, सब डॉक्टर होने के नाते एक अर्दू का इतना बड़ा तवीब आप कैसे बन गया है? ये बाज लोग ये कह रहे हैं कि अर्दू तहफूस बोड़ की जरुरत हो रही है, उसकी वज़ा ये हुई है कि कुछ अगलात हमने की हैं, जैसे नई नसल से जब हम चाहते हैं कि शेर अदब को जोड़ें, तो सिर्फ अदब बराए अदब नहीं रहेगा, बलके अदब ब बदलना पड़ेगा, मौजवात भी बदलना पड़ेगा, क्योंकि आज की जो जनरेशन है, इस ने आपके साइंस का दूद पिया है, ये साइंस की नजर से देखते हैं, साइंस की फिक्र से मसले को हल करते हैं, तो अगर हमारी अर्दू शायरी, आज जैसे हम यहां पर शनासाई नहीं हैं, बलके अपनी जबान से जो महबत है, उसकी पैरवी इसलिए हम कर रहे हैं कि देखिए, इस तरह से शायरी की जाए, जब मैं कोई किताब लिखता हूं, बताता हूं कि देखिए, गुलदार साब ने तिर्वीनी लिखी, तिर्वीनी की वज़ा ये है कि हर शक्स ट्राइ कर सकता है, इसमें उलूम अरूज और खाफिया वगरा की तंगनाई नहीं हैं, इसमें आप राइजलवक्त अर्दू में जिसमें अंग्रेजी, प्राक्रस, संस्कृत के वार्ड हैं, उसको लफ्स को इस्तिमाल कर सकते हैं, तो बहेसियत अर्दू वकील, अगर्चे के मैं साइंस का ताल बेलू, मैं हक परस्ती से काम लेता हूँ, मैं ये बताता हूँ कि सही है, हमारा खुदाय सोखन मीर तकीमीर है, हमारा सबसे बड़ा शायर आपके मिर्दा गालब है, लेकिन नसल जदीद तक हमको तरसील और इबलाख के लिए हमें जरूरी ह कि आज का जो दौर है, क्योंकि शायरी जो है, माहौल, जमान और फर्द से बनती है, तो आज का फर्द भी जुदा है, आज का आपके जो है दौर भी जुदा है, मकान वही है, तो तहजीब के जो है रास्ते वही होंगे, तो इसी वज़े से मैं कोशिश ये करता हूँ कि उ इन शायरों के लिए बात करो, वो फाइज हों, वो अमजद, इसलाम अमजद हों, वो आपके गुलजार सहाब हों, तो आप देख रहे हैं कि मासिर शुरा के बारे में मैं बात करके ये बताता हूं, कि देखिए किस तरीखे से हम, हम तो चले जाएंगे, लेकिन तीन सो साल तक ये आएंदा तीन सो साल तक, ये मजमून और खुलते रहेंगे, तो दो सो साल बाद वो शखस कहेगा, कि इस शायर ने फलान अर्से में ये गुफटगू पलोटो पर की है, ये गुफटगू आपके बलाक मैटर पर की है, तो जबान को सरिफ रोटी और रोजगार से जोड रखना नई नसल को अपने साथ लेना है, अगर हम रिवायस से जुड़े हुए हों, तो हम को मस्तक्बिल पर भी एक रास्ता रखना है, इस वज़े से मेरी जो वो है, आपके क्या कहते हैं, राइटिंग्स हैं, उसका एक रीडर्शिप बिलकुल अलग है, जो ये जानता है कि ये शख्स जो कह रहा है, कि अभी आपके जो है शायद वक्त गुजरने के बाद इसको मालूम होगा, कि जब एक शायर कहता है कि हैंगर से मैंने कोट निकाला, तो हैंगर आपके जो है मतरूक लफज था, यानि उसको हमारे पास ये कहते थे भई गजल और नजम में वो जाएगी, तो इस वक्त जरूरत ये है, और जो मैं काम कर रहा हूँ, पहले तो वक्त बहुत है, मैं समझता हूँ, मैं फुल टाइम डॉक्टर हूँ, अभी भी फुल टाइम हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ, अगर हम अपना ओना बिच्छोना कर दें, जैसे एक शेयर लेक करना पड़ेगा, अगर किसी के दिमाग मंजमीद हैं, तो मैं उनके साथ कुछ नहीं कर सकता, लेकिन आने वाली नसले कहेंगी, कि ये ठीक है, इसी वज़े से आप देखिए, किसी चीज़ को भी ट्रैक पे लाना मुश्किल है, एक मरतबा ट्रैक पे आजाए गाड़ी, त लेकिन एक मरतबा जहन किसी तरीखे से सीधे रास्ते पे आजाए, तो उसको फिर कोई रोक नहीं सकता, तो अर्दू का जो शुगफ और जोख और शौक मुझे था, वो आपके मेरी 15 और 16 साल की उमर से है, इसी हैदराबाद में सियासत दकन में, मैं 16-17 साल की उमरे छोटे होता है, जैसे आपके क्या कहते हैं, जो कुए में मेंड़क रहता है, वो कुए को ही अपना पूरा दुनिया समझता है और अपनी आवाज को सबसे बड़ी आवाज समझता है, तो अर्दू का, मैं वैसे तो देहली में पैदा हुआ हूँ, चार साल के ओमर में हैदराबाद कर मैं हैदराबाद का हमेशा के लिया हो गया, तो कहने का मतलब यह है कि हुसन यूसफ को इस वक्त कुए में ना रखा जाए, जी जी यूसफ को सरी बाजार मिसर तक नहीं, बलके दुनिया के बाजारों में पेश किया जाए, ट्रांसलेशन किया जाए, बताया जाए कि बाख खतम चलाएं और जो अफसाने हों और जो चीजे हों असातिरी मसायर और वो पुरानी आपके घिसे पिटे मजमनों को छोड़कर आज के समाच के मसायर को आपके जो है सामने रखें, जिस से इनसान आज का, देखिए, आज एक बात मैं यहां पर कहना चाहता हूं कि व लहाँ से हो, वो माहिय हो या गजल हो या नजम हो, या धिर्वीनी हो या आपके झो हो खतात हूं, उनका मरकज जो है इतराम आदम है, मुखा में आदम है, हुखुख आदम है, और महबत एंसान है, तो उनका जो नीचोड है, जो मब्दा है वो अनसान है और जिस शायरी मे इनसानी इत की बात होती है, वो भयामबरी है, वो बड़ी शायरी है, और उसको पेश करना हमारा फर्स है, तो मैं ऐसे वकील आपके कुछ काम इहसा नहीं कर रहा हूं अर्दू अदब पे अपना फर्स अदा कर रहा हूं, और मुझे तवफिख है कि ये फर्स आपके इस तरह से अदा करता रहा हूं, अच्छे ये तजर्वा आपके कैसा रहा, गुलजा साब की तिर्वेनी की तश्री और तज्जिया जो आपने किया है, तो वो तजर्वा जो आपका था, क्योंकि इसमें कोई वक्त लगा होगा, बातें भी होती है रहती होंगी एक्सर जाद के और जो बात करता हूं, वो दलिल से करता हूं, तो तिर्वीनी जो हमने बताई, असल जो मसाइल है, अरूस का एक ही गुरू है, कि अगर कोई शेख्स ये जान ले उर्दू तख्ती में, कि कौन से लफज आपके शुमार नहीं किया जा सकते तो वो तख्ती कर सकता है, तो इ अगलेंगे नहीं, तो ये जो तीन आपके जो है मिसरों की जो बिल्कुल नहीं चीज़ है, इसका कोई तालुख हाइको से नहीं है, जो आप साथ पांच का सलिवाई है, इसका कोई तालुख सलासी से नहीं है, मुसल्स से नहीं है, तिपाई से नहीं है, तकुनी से नहीं है यह बिल्कुल क्योंकि इसका कमाल यह है, जो किसी और फारसी में भी नहीं है, अरबी मैं नहीं जानता, इसका कमाल यह है कि इसमें जो पहले नहीं दो मिस्रों में जो शेर होता है उस शेर को तीसरा मिस्रा जो है आपके पूरी तरीखे से आपके बदलता है जब मैंने ये पढ़ा तो मैंने कहा ये तो ऐसी चीज़ है कि ये जो मिसाल खुद गुलजार साहब ने कही है कि ये गंगा जमना के धारे और नीचे से जो जमीन दोज आपके सरस्वती होती है उसको आया करना उसको जाहर करना है तिर्वीनी वो एक जूनला जो है जाहर करना मानी यह हैं कि तीसरा मिस्रा शायरी क्या है शायरी यह है जिस चीज को आप जो है इल्हामी यानि किये है कि इल्हाम से आपको जो है वो चीज हासल हो तो मैंने देखा कि तिर्वीनी एक ऐसा गोल्डन आपके जो है या एक ऐसा डैमेंड है जिसके उपर आपके नातरीशा है इसको तराश के पेश करें, इसको बताएं कि देखिए, कोहिनूर भी जब दरिया फुआ तो एक धेला था, चमक रहा था सरी, लेकिन जब उसको तराशा गया, तो कोहिनूर बना, ठीक है, तो मैंने इसको साखतियात के लिहास से, लिसानियात के लिहास से, एक चीज़ खोला है, के गुलजार के गुलजार में दाखिर हो, और वहां के खुछभू, उसके राइंग, और उसके अद्वार, और उसके फूलों की अचसाम से वाकिफ हो, और अपने अपने दिमाग के लिहास से काम करो, तनखीत की हमेशा गुझाईश है, आपके जो अज़ अज़ यहां बनाना है, और नएने, और जब तक कि हम नौजवानों को यह काम ला करें, और जबान देखिया, जबान ऐसी है, कि ना उसमें अरबी का कोई अदाख लब्स है, ना उसमें इजाफात है, और रोजमर्णा में बाच्चीत है, ऐसा जैसा कि एक शख्स मुकालमा कर रहा उसकी वज़ाई यह है, क्योंकि यह जितने भी बड़े लोग गुजरे हैं शोरा, जैसे वो अरस्तू हो या आपके इलियट हो, या आपके शेक्स्पियर हो यह ड्रामा निगार भी थे, कमाल यह है, यह बहतरीन आपके इसक्रिप राइटर और आपके गीतकार और हिदायत यह सच है, कि मेहनत करते हैं, लेकिन सिर्फ मेहनत से यह काम नहीं हो सकता, यह काम के लिए एक जहन की कैफियत है, जिससे आपके शायर गुजरता है, और वही जहनी कैफियत का नाम फित्रत है, और उसी फित्री शायर का नाम आवर्थ है, और आपके जो है आमद है, और उस से हट कर हम सब आवर्द है और उसकी कोई अहमियत नहीं तो कहने का मतलब यह है कि जब मैंने तिर्वीन उनके नजमे हों या वो हों वो अपनी जगा पर कामल है लेकिन तिर्वीनी खुद ऐसी चीज है जिस पर अभी अवाम की दस फीसद भी नजर नहीं पड़ी है अगर उस हौसनशनास हर वक्त खौसनशन परस्त हो जाता है शनासाई ज़रूरत है इस वजह से मैंने ये किया है कि गुलदसते को आपके इसे इसंत्फादा कर सके तो बहुत शुक्रिया। गुलदार साथ यहां मौजूद है जाहिरी कि कोई भी तखलीकार रहे है। गुलदार साथ बहुत मशूर आदमी है। हजारो लाकों बल्कि करोर लोग इनसे इश करते हैं, महबबत करते हैं, इनको लोग कहते हैं तहजीब इसे कहते हैं। अर्दू जबान यह हैं। गुलदार साथ हिंदूस्तान के अंदर एक फिल्म फेर अवार्ड मिलिया है तो आदमी के पैर जमीन पे रहते हैं। आपको माशालब दरजनों मिले हैं। आसकर अवार्ड, ग्रैमी अवार्ड, पदम विवूशन, दादा साथ पालेकर अवार्ड, इसके बावजुद भी आप इतने ज़्यादा लगता ही नहीं कि आप कोई भी आदमी होगा उसका कंधें उचक जाते हैं। उसकी आँखों में एक अजीब सा वो रोव आजाता है। इस खदर महजब आप लगते हैं। जब भी कि लगता नहीं कि आप बिल्कु संत आदमी है। अर्दू की जो खिदमत आपने की हैं। इस दोर के अंदर बहुत कम लोग हैं जो इस पाये तक पहुंचे हैं। कि इसको मकबूल आम कर दिया आपने। और लोग गुन गुनाते हैं जब के हाद से चूके इने रिष्टों के इलजाम ना दो। मैं जब कॉलजी में इता तो मैं चौक या था किया था कि क्या लवज हैं। कैसे मतलब इसके मीनिंग ऐसे शेड जिसे पेंट हो रहा हो कोई दीवारों के ओपर। यह जो आप यह कहफियत कहां से आती हैं। जो आप कागस पर इस तरह से लवज उतार देते हैं। यह हमारा जो सारा के सारा फोक है वो आपने किस तरह से खुबसुरते इस्तमाल किया है। फिल्म को देखने के बाद आप इतने हावी हो जाते हैं कि आपको उतार पाना बहुत मुश्किल होता है। किस फिल्मे में चाए मकालमा हो चाए हिदायत आपकी हो। यह जो जादू है, यह कितना वक्त लगा आपको इतना बड़ा जादू गर बनने में। जी आपका सवाल उना मुश्किल सवाल है। नहीं सर। यह कहां से आते हैं अगर यह मालूम होता हूँ यह तो मैं तो सोर्च पर पहुंच गया होता कि यहां से निकलता है यही पर उसी चेश्मे पर रहूँ जहां से यह पुछा है पिससर आपको बहुत बड़ा मुटाला होगा लेकिन जाहिर कि तक्यूल में आपका जहन चलता होगा यह सब कैसे कैश करते हैं मैं जैसे आज शाम का जिखर है कि मैं कहरा थे खुद को पहचानते रहना बड़ा जरूरी है बाकी सब कुछ आपको आसपास से मिलता है दोस्तों से मिलता है और वो जिंदगी हर वक्त आपको चूती है किसी ना किसी तरफ से किसी है अदमी एक चीज में कमाल कोई दनी आप से मतलब फिल्मों में आप चीज में का में तिर्यल बनाने गए तो सेरील में भी आप मिर्जा गाली बना तो हार आदमी हेरान कि इससे हसीन तस्वर तो कोई कर ही नहीं सकता ते गालिब को जिन्दा जाविद कर दिया अपने मेरे खैले गालिब को मजामीन आते थे गायब से मुझे मजामीन आय गालिब से अच्छा वारच अर्दू जमान से इस शुरू से था क्योंगे वही पहली जमान थी यहां से जो पढ़ी और मेरे वालिद मुझे खुलसूरत अर्दू लिखते थे और फारसी भी जानते थे और विर्से में अर्दू का इश्र मिला उन से अर्दू मैं आज भी अर्दू ही मैं लिखता हूँ अर्दू ही मैं बढ़ता हूँ कि आप राइटर बने कुछ था ऐसा कि नहीं मुझे बिलकुल नहीं चाहते थे यह किसी के वालत आज भी नहीं चाहते कि बेटा राइटर बन जाए क्यूंकि इस शौबे से इंकम की उमीद कभी भी नहीं है किताबों पर आज भी जिंदा नहीं रहा जा सकता कि मैं किताबें अलिक के जिनदा रहूंजे मुम्किन नहीं आज भी सिर्फ यह कि नए मीडियम आने से थोड़े से वसीले बन गए हैं वरना मैं जो बात पर एक बीच में खलर अंदाज हुआ वो यह था कि मैं परवेश साहब की उस बात पर जो जारी रखा है यह रसाला यह उर्दू की ब मुझसे ज्यादा करने वाले यह लोग बैठे हुएं देखिए उन्हें देखिया अरदी साब को देखिए इनका कॉंट्रिबूशन जो है जो अर्दू की खिदमत इन लोगों ने किया मैं तो कुछ भी नहीं कहीं भी नहीं हूँ उस मकाबले में अब साइंस बताई मैं मु उन्हें इसकी पड़ने पे मझबूर किया नाजवानों को नग्रेजी पड़ो यह आज की आज का दौर है आज की ज़माने वो काम पर्वेश सहाब आज कर रहे हैं कि अरतू में साइंस में कितावें नहीय सॉय नहीं है। रही है नाएवंदखन अपनी जगह हैं, उस दौर में बहुत बड़ा काम किया लेकिन आप इस दौर में जो यह काम कर रहे हैं, साइंस का के उर्दू जबान में, यह इस चीज़ की कमी है और एक रसाला निकालते निकालते 25 साल निकालती है और अर्दू में वाइस चांसलर है यूनिवर्स्टी के अर्दू यूनिवर्स्टी के और यहां दूसरे मौजवाद पर भी अर्दू में काम करवा रहे हैं तो यह लगन से यह इश्ड से होता है यह अगर लगन है आपको वही बात आप है जी सामने की जी है के इस दोर में कोई चीज यह मैंसे काऊ मुझविद जिसे हो कह रहे हैं चायद लोग पता नहीं कितना समझ लेंगे लेकिन उन्हें यह जानना जरूरी है मुझविद मुझविद से मतलब उनका है स्टाटिक ना तो जिंदगी स्टाटिक है जी और ना कोई तहजीव स् कल्चर स्टाटिक नहीं है सवी तक स्टाटिक नहीं है आप का खाना पीना रहना सेहना स्टाटिक नहीं है वो बदलता है वक के साथ साथ तो जबान भी तो बदलेगी और अगर आप दो जबान को ये लेके बैठे रहे हैं कि नहीं गालिप के दौर की जबान अब नहीं है तो ये तो खलिती होगी, आपको अपने दोर की जबान समालनी पी पड़ेगी और समारनी पी पड़ेगी, कुछ आपको पेच्छे से मिली है, विर्से में मिली है, कुछ आपको अपने मक्ड के साथ समारनी है, जबान कैसे नहीं बदलेगी, तो अगर हम अर्दू को ये देख लिखना चाहें इस तरह के वो जो जो जबान बोली जाती थी उन्नीसवी सदी और अठार्मी सदी में उसका इहतराम तो हम जरूर करते हैं लेकिन उसमें रहना मुनासिब नहीं नॉस्टैलिया बड़ी खुमसूरत चीज़ है उप्लों मज़ा आता है नॉस्टैलिया में लेक सिर्फ इतना कर रहा हूं कि अपने दौर की जबान मेरे इस दौर की जबान क्या है हम किस जबान में बात करते हैं और वो जबान जिसे मैं हिंदुस्तानी भी कहता हूँ वो अर्दू है मेरे मीडियम जैसा आपने जिक्र किया कि फिल्म का है फिल्म की जबान जो है वो नव कि टलफावाववगे, दलफाववगें हैं तलफाववगें हैं सक्रिप्ट की वज़ा से तो फर्ज यह वनता है कि इस किर्प्ट को समँख लैए, ताकि टलफाव Babas साही जगह पे एंगले रख़ये न घर्वर कहा हो रही है और णो अउन में अर्दू उर्दू बोलते नहीं तुझ आप शिर्फ कहुए गाना रो दो कि कीजिए उसकी स्कृप्ट सही कीजिए और स्कृप्ट को क्वونे ना दीजिए क्योंकि बहुत ही बहुत ही खुमसूरत स्कृप्ट है . मालना एक अल्ल्फ से ले के ये तक आने तक आप केली ग concern की चाहती है? चाहे अर्दू तो मैं अभी भी यह से शाम को जिक्र रो रहा था तो मैंने का आप देवनागरी में उन्हें सिखा दिये सिखा ये उन्हें क्योंकि अगर ज़वान जिन्दा रहेगी तो आदमी उसकी स्क्रिप्ट सही स्क्रिप्ट की तलाश करेगा इसलिए वह बहुत सब्सक्रिप्टि बभाद जीजी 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 है उर्दू में लिखकर या देवनागरी में लिखकर नहीं होगी लेकिन अगर अगर अंग्रेजी है तो आप उसके औरीजिनल अल्फभेट ढून लेंगे यखिन है तो एक प्रोसेस है इस वह जसम हिसी जुमारी जो मुम्किन एक्र रहा हो प्रूर और जुनूर कि जो काम आवञदी का में किया है या जो काम वह सिर्ट बार्ज सक्नाय कि अरद evidence ऑन्सेटे कि जी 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 वह साथ काम यह तो बैकिना को है. मेरा मुकावल या मेरी तलना जिसे नहीं वो जब करें मेरी तो वो उनके साथ नहा कीजिए उनके काम बहुत बढ़ा है लोगों के अए अन शफीक उस्ताद का अन्दाज है आपका आप शागिर्दों को और चोटों को आगा बढ़ाते हैं यह आपके सार ऐसी थोड़ा है कि पुरी दुन्या आपके से अमली सुबूत है इस बात का जिसका आप शिकर कर रहे थे अर्दू तैजीब आपको हम मानते हैं अर्दू को मसीहा मिलते जाते हैं और यह और चीज़ है कि मसीहा खुद अपनी आपकी मसीहित वो जो दर्मानी कैफियत है उसको दर्क नहीं कर सकता पूल को कहना पड़ता है भाई तू हुआ है यह चीज़ है इस वज़े से शेर फहमी जो है शेर गोई से बड़ी हुई है यानि बाज वख शोरा कहते हैं कि तुमने जो यह तच्जिया किया है बखुदा मैस से वाखिफ नहीं था मसला यह है वो तो आपके नेकी कुंदर दजला अंदाज यानि नेकी करते रह आती है फिर पलट के वापिस नहीं आती तो गुलजार साहब और इमसाल गुलजार साहब जो आज कल इस किस्वी सदी में और इस दौर में जो अर्दू की नाव जैसा खुद उन्होंने आपके मालूम है के गालिब की नज़े में कहा किष्टियों में कागजी किष्टियों जो है नाव में अर्दू भायकत थी आज वो जो अर्दू आपने कहा है बहते हुए अर्दू की नई बस्तियां हर किनारे पर आ चुकी तो यह काम तो चलता रहेगा लेकिन इनको सलाम करना इनको सलूट करना इनको बताना कि फखर राजी ने साससा साल पहरे जो शेयर कहा इनको याद दिलाओ कि यह बहुत बड़े लोग हैं तो छोटी सी हम कोशिश यह करते हैं कि यह बताने के लिए कि आप तरह सा देखें क्या कह गए इलहामी कैफियत जो होती है शायर जानता है क्या कह रहा है लेकिन शायर उस उमख और उस गीराई उस जाविया और उस पहल अंधी के साथ जो बारिश होती है उस तरीखी के आमद है तो मैं ममनून हूँ आपके जो है के आज लोगों ने देखा और सुना और क्योंके छप चुके हैं गुलणार साथ तो कोशिश यही करने चाहिए हमको के मुशायरों में और सिर्फ टीवी के सफों पर ना देखें बलकर किताबों में और सुकून से मुतालिया करें तो मालू यह होगा कि हमारी जो जहन और हमारी जो जहनियत और हमारी जो फिक्र है उसमें किस खतर बालिदगी और तबानाई और उंचाई और बढ़ाई आएगी तो इनसान क्योंके खुदगर्ज वासे हुआ मैं जब पूरी मौकम नहीं हो सकती तो हम ममनून है बारहाल आपके बुर्शाफ साहर किसे हैं यह जो आपने अर्दू के फ्यूचर की बात की अर्दू का मस्तखबिल कैसा है तो अर्दू का मस्तखबिल बहुत रोशन है यह जबन जो आपको दो तीन चार दाहाई पहले भूपती फ्यूँ नजरा रही थी इसके पीछे फालिटिकल प्रेजुडिशस थी यह जिकीना यह वह प्रेजुडिसस हटा के देन और अकुछ निकलाएग दो उस मेर को कोई तास्ब की बात नहीं है अगर आपने देवनागरी में पढ़ ली तो मुझे कोई इत्राज नहीं पर वो जबान उर्दू और उसका तलफु से ही रखी है ह достू को पूरा कि चाफ से लेकर आज तक का ढ़नागरी में मतलफ अगर पंजाबी दो जबानों में लिखे जा सकती है बढ़र मुकिं में लिखे जाती है उर्दू स्क्रिप्स गर्मुखी है यह अगर अवीगे करते हैं आमें साम के लिखे जाते हैं और देवनागरी की तरह जो गुषी में लिखी जाती है, तो दो स्क्रिप्ट हैं उसके, और कई जबाने जनकी एक से ज्यादा स्क्रिप्ट हैं, कौंकनी जैसे, उसकी दो और स्क्रिप्ट हैं, कंड़ में भी और मराटी में भी, सिंधी पी ऐसी है, जिए अरब, कंड़न ने अपनी जबान, कौंकनी ने इन जबान भी स्क्रिप्ट बी मॉडिफाई कर ली, वह भी हुए है, जिए प्रोसस है, एक प्रोसस है, सिविलाईजेशन का, तो उससे चाहिगा इनकार है, तो सिविलाईजेशन کا अपना एक प्रोसस उनसे होने दीजिए और सहारा दीजिए और कोशिश कीजिए कि ये जबान जो उर्दू लोगों को समय में नहीं आती उसके बावजू सुनते वो बड़ा च्छा लगता है मेरे मिर्जा गालिब का जो सीरिल चलता था मेरे हाँ नीचे एक पार्सी लेड़ी रहती थी तो मैंने से पूछा हैं, do you know who was गालिब? तो मैं लेगे, you know? I say, but then, ये आप हर थरस्दे क्यों लगा के बैढ़ जाती हैं? मैं दिखता हूँ, आप हमेशा बैढ़ती हैं I like the way that old man walks and the way this man speaks is very good. आप बगार समझे भी उर्दो जमान की एक चाशनी हैं, जो आपके कान में पड़ती हैं, जो आपके कान में पड़ती हैं, जो सूरत लगती हैं. खुबसूरती ही, मुँ में रसाने लगता है, गोल गप उसकी तरह रजग लगती हैं, बड़ी इंफेक्शिव जबान है वो, आप दस दिन कलकता में रह जाएए, आप गरम चाए को गोरम बोलने लगी आए, पर उसकी खुबी है उस जबान की, तो इंकार नहीं है, उर्द हाँ, उसरे नहीं देए, सिर्फ धियान रखे हैं, समालिये उसे, इतनी यही अर्ज कर सकता हूँ है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया करम बोलने लगता हैं, तो मैं शुक्रिया आजा करता हूँ अपने मेहमानों को जे स्टूडियों में तेशिव रहा है, खास है बहुत करीबी रिष्टा हमारा उनका और बहुत बड़ा एहसान भी उनका है, युनों इतना खुबस तराना इसी इनुस्ति को दिया है, और अभी तक लोग अली गड़ी इनुस्ति तराने बहुत इता देते हैं, हम कहते हैं कि हमारा तराना भी है कि पुरा पुरी फिजा नक्टर सेयद तक्याबदी सहाब जो केनेरे से तरशीफ लाए हैं और जिनों ने तिर्वेनी किताब को इस वक्रिशाद पजीर हुई है उसके विए से आज की महफिला रास्ता हुई है, मैं उनका भी बहुत तिली कहरा हैं तो शुकुरियाद है करता हूं, और हमारे हर्द अजिए शेख लजामियाद डॉक्टर महफद असलम परवेस आपका जो की साइंस की वेलाओस खितमत एक जमाने से करते आ रहे हैं, इन उस्टी में जो कारनामे हैं वो तो आप सब पर आया हैं, मैं इन तीनों हज़रात का बहुत बहुत शुक्रियाद है करता हूं, आपका बहुत शुक्रियाद करता हैं, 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 आपका बहुत शुक्रियाद